श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 7 नवंबर 2024 यानि गुरुवार को पढ़ रही है। कार्तिक महीने की शष्ठी तिथी और दोस्तों ये वो तिथी है जो कार्तिक महीने में पढ़ने वाली सबसे बड़ी तिथी है क्योंकि यह गुरुवार के दिन पढ़ रही है जो बहुत ही खास है। और दोस्तों आप सभी लोग जानते हो कि गुरुवार छट पूजा का अगर सबसे बड़ा कोई उपाय है तो वो साथ चने की दाल वाला उपाय है तो दोस्तों इस गुरुवार के दिन आप लोगों को इस साथ चने की दाल वाले उपाय को जरूर करना है। उपाय को जरूर कर लेना है। भले ही आपने पूरे साल भर इस उपाय को ना किया हो। महापुरान की कथा में बताया है जीस उपाय को आज हम आपको बहुत अच्छे से समझाने वाले हैं इस वीडियो को देखने के बाद इस उपाय को समझने के लिए आपको कोई और वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी तो चलिए दोस्तों उपाय को शुरू करते हैं देखिए ये इस कार्तिक महीने के छट पूजा के दिन यह इतना खास होता है इतना महत्वपूर्ण होता है देखा गया है कभी कभी बड़े बड़े पूजा पाठ अनुष्ठान से जो मनोकामना पूर्ण नहीं होते वो कार्तिक महीने के दिन एक छोटे से उपाय करने से ही आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है और बहुत सारे लोगों ने इस उपाय को किया भी है और उनको इस उपाय को करने का फल भी जरूर मिला है अगर आप लोग भी इस उपाय को करना चाहते हैं आपको उसका कारण भी नहीं पता है कि भाई यह समस्या किस कारण से चल रही है उसका कुछ भी कारण हो सकता है जैसे पित्र दोश हो सकता है या किसी भी तरह का मंगल दोश भी हो सकता है तो इस दिन आप लोगों को यह वाला उपाय कर लेना है यह एक ऐसा उपाय है जीस वाले उपाय को किया है तो हमें उससे भी बड़ा फल मिलता है और फल बहुत जल्दी मिलता है क्योंकि आप इस उपाय को बहुत ही बड़े और विशेश दिन पर कर रहे हो तो चलिए अब उपाय के बारे में बात करते हैं लेकिन उससे पहले आप लोगों को यह जानना चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ओम नम शिवाय जरूर टाइप कर देना तो दोस्तों इस साथ चने की दाल वाले उपाय को हमें इस गुरुवार के दिन कैसे कर करना है किस समय करना है और कहां पर करना है ये सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे और जो ये वीडियो देखेगा भाई उसको साथ चने की दाल वाला उपाय जरूर करना चाहिए क्योंकि इस दिन एक चने की दाल का भी बहुत ही बड़ा और तो अब दोस्तों इस साथ चने की दाल वाले उपाय को आखिर करना किसको है सबसे पहले हम लोग वो बात जान लेते हैं तो देखो घर की जो बड़ी माताएं बहने होती है उन माताओं बहनों में से कोई भी एक बड़ी माता बहन इस वाले उपाय को कर सकती है और दोस्तों अगर आप चाहे तो अपने घर में से सभी सदस्यों को भी इस उपाय को करवा सकते हैं। अगर इस उपाय को हर एक सदस्य भी कर सकता है और पूरे घर परिवार के सदस्य के लिए घर की बड़ी माताओं बेहनों में से कोई एक माता बेहन भी कर सकती है। हमें करना कहां पर है देखो हमें शिवलिंग के पास में जाकर करना है बहुत सारे लोग प्रशन करते हैं हर एक उपाय को करते समय क्या हम इस उपाय को घर पर या मंदिर में कर सकते हैं। देखो तो इस वाले उपाय को आप मंदिर में करोगे तो अच्छा रहेगा। घर पर नहीं करना है इस वाले उपाय को उसके बाद में दोस्तों जो अगला प्रशन निकल कर आता है वो यह आता है इस उपाय को लेकर कि आखिर इस उपाय को हमें किस समय करना है। कि शाम के समय करना है तो देखो इस वाले उपाय को आप लोग सुबह के समय भी कर सकते हो और शाम के समय प्रदोशकाल में भी कर सकते हो। अब अगर आप पूछो कि भाई साहब सबसे उत्तम समय कौन सा रहेगा इस साथ चने की डाल वाले उपाय को करने का, तो हम आप से बस यही कहेंगे कि इस उपाय को आप सुभह के समय करेंगे तो ज्यादा बेहतर होगा, बाकी अगर शाम के समय भी करेंगे तो भी अच्छा होगा, उसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, तो अब दोस्तों जो अगली सबसे बड़ी और महत्वपून बात आती है, वो ये आती है कि सुभह अगर हम उपाय को करेंगे, तो हमें कितने बजे से लेकर कितने बजे तक के बीच में करना है, और शाम के समय प्रदोश काल में करेंगे, तो हमें कितने बजे से लेकर कितन 12 बजे से जयादा देरी ना हो ठीक है? इस बात का ध्यान रखना उसके बाद में दोस्तों अगर शाम के समय प्रदोशकाल की बात करें प्रदोशकाल का जो समय है होता है वो शाम के 6 बजे से शुरू हो जाता है मतलब शाम के 6 बजे से लेकर गर 7 बजे के बीच का जो समय होता है, ये समय प्रदोशकाल का समय होता है, पर अभी जो मौसम चल रहा है, इस मौसम में जो है शाम बहुत देरी से होती है, तो आप इस उपाय को 7 या 8 बजे के बीच में भी कर सकते हो। मतलब शाम के छैबजे से रात आठ बजे के बीच में आप कभी भी इस वाले उपाय को कर सकते हो उसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है परंतु गुरुवार के दिन कोशिश करना कि समय के अंतरगत ही कर लो किसी कारणवश न कर पाओ तो थोड़ा देरी से भी कर सकते हो आपको उपाय का फल जरूर मिलेगा उपसे पहला उपाय विशेश कर आपको साथ चने की डाल से करना है तो इस उपाय के लिए आपको मात्र साथ चने की डाल लेना है इसी के साथ मैं आपको एक तांबे के पात्र के अंदर शुद्ध जल लेना है और इन दोनों सामगरी को ले करके आपको भगवान शिव के मंदिर में पहुँच जाना है गुरू जी ने बताया है कि यह उपाय आप सुबह से ले कर शाम तक किसी भी समय कर सकते हैं देखो दोस्तों आपके पास जो साथ चने की डाल हैं सबसे पहले तो उन पर आपको थोड़ा सा जल डाल करके उन्हें गीला कर लेना है अब इस चने की डाल को आपको अपने सीधे हाथ की हथेली पर रखना है और आपके जीवन में जो दुर्भाग्य चल रहा है, आपके जीवन में जिन भी कार्यों में आपको रुकावट उत्पन्न हो रही है, जिन भी कार्य में आप बार बार असफल हो जाते हैं, तो आपको प्रार्थना करनी है। हे महादेव, मुझे इन सभी कार्यों में सफलता प्राप्त हो, तथा मेरे जीतने भी कार्य अटक रहे, बस सभी परिपूर्ण हो, और ये साथ चने की दाल आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर समर्पित कर देना है। ब्रहस्पतेश्वर महादेव का मन में समर्ण करते हुए, गुरु जी ने कहा है कि जो भी व्यक्ति गुरुवार के दिन इस प्रकार से चने की दाल समर्पित कर देता है, शिवलिंग पर उसके जीवन से सारा दुर्भाग्य दूर हो जाता है। अब दोस्तों अंत में जो एक जल का पात्र है आपके पास, इसे भी आपको भगवान शिव की शिवलिंग पर अर्पित कर देना है। और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम इस मंत्र का जाप करते हुए बस इतना सा उपाय करना है, आपको आपके जीवन का जितना भी दुर्भाग्य है वह सभी दूर होगा। अब दोस्तों, हम बात करते हैं दूसरे विशेश उपाय के बारे में, यह उपाय विशेश कर आपकी जो भी मनोकामनाएं हैं, उन्हें परिपूर्ण करने वाला है। लेकिन महादेव अभी तक आपकी जो मनोकामना है, उसे परिपूर्ण नहीं कर रहे हैं, तो आपको यह उपाय जरूर करना है। देखिए, इस उपाय को करने के लिए मात्र आपको एक गुड का टुकद्धा लेना है, इसी के साथ मैं आपको एक तांबे के पात्र के अंदर शुध जल लेना है। देखिए, गुरुवार के दिन यदि हम गुड वाले जल से उपाय करते हैं, तो बहुत ही चमतकारी माना जाता है। और इससे जो हमारा ब्रहस्पति ग्रह है, वह भी मजबूत होता है। आपको भगवान शिव के मंदिर में पहुच जाना है। अब दोस्तों, इसे गुड के टुकदे को आपको उससे जल के पात्र के अंदर डाल देना है, और गुड से युक्त जल आपको तयार कर लेना है। आप इस जल को आपको भगवान शिव की शिवलिंग पर अर्पित क कर देना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम इस मंत्र का जाप करते हुए और ब्रहस पतेश्वर महादेव का मन में स्मरण करते हुए, जो भी व्यक्ती गुरुवार के दिन इस प्रकार से यह गुड वाला जल समर्पित कर देता है। शिवलिंग पर उसके जीवन में कैसी कोई भी मनोकामना होगी, वो हमारे महादेव परिपूर्ण कर देते हैं, तो आपको मनोकामना पूर्ती के लिए ये छोटा सा और सरल सा उपाय भी अवश्य ही करना है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं। तीसरे विशेश उपाय के बारे में देखिए दोस्तों, इस अब देखो दोस्तों, सबसे पहले तो इन सभी सामग्रियों को ले करके आपको पहुंच जाना है। भगवान शिव के मंदिर में देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपके पास जो चावल के दाने हैं, उनमें आपको ये पीला चंदन थोड़ा सा डाल देना है, और उन चावल के दानों पर आपको थोड़ा सा जल डाल करके उनहें गीला करना है, यानि कि उन चावल के दानों को आपको पीला कर लेना है, इसी प्रकार सबको इन चावल के दानों को तैयार करना है। यानि कि यह जो चावल के दाने हैं, स्वर्ण के समान हो चुके हैं, और ये जो आपने चावल के दाने स्वर्ण के समान जो तैयार किये हैं, इन्हें आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर समर्पित कर देने हैं। ब्रहस्पतेश्वर महादेव का मन से स्मरण करते हुए। देखो गुरुजी ने बताया है कि जो भी व्यक्ति पीले चंदन से युक्त इन चावल को तैयार करके शिवलिंग पर गुरुवार के दिन इस प्रकार से समर्पित कर देता है। मंत्र का जाप करते हुए और ब्रहस्पतेश्वर महादेव का मन में स्मरण करते हुए देखिए। ये सभी उपाय छोटे-छोटे हैं लेकिन इनका जो फाइदे है वह बहुत ही अधिक मिलेंगे। आपके जीतने भी कार्य हैं वह सभी सिद्ध होते चले जाएंगे। आपके जीतने भी कार्य में आपको रुकावटें आ रही हैं। बस सभी दूर होती जाएंगी। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं। चोथे विशेश उपाय के बारे में देखिए इस उपाय के लिए आपको दो दीपक लेने होंगे। दोनों ही दीपक आप मिट्टी के भी ले सकते हैं। और दोनों ही दीपक आप शुद्ध आठा मढ़कर उनके भी तैयार कर सकते हैं। अब दोस्तों दोनों ही दीपक के अंदर आपको शुद्ध घी का प्रयोग करना होगा और एक दीपक के अंदर आपको गोल रुई की बाती का प्रयोग करना होगा और एक दीपक के अंदर आपको लंबी बाती का प्रयोग करना होगा लंबी बाती वाले दीपक के अंदर आप तो आप दोस्तों इस 108 चावल में आपको 11 उपाय को आखिर करना किसको नहीं है और इसी के साथ में आपको मात्र एक छुट की घर की बड़ी मात्र के समय पहुँच जाना है अपने घर में जहां कहीं भी तुलसी जी का पौधा है तो अपने घर में से सभिवाद स्थान है इस उपाय को प्रजवलित करते समय भी कर सकता है और जो आपने का मतलब ये है कि इस उपाय को प्रजवलित किया है एक सदस से भी कर सकता है उसके उपर से आपको इन 11 काले तिल को घर की बड़ी माता ही की दिशा में घुमाना है आपको अपना नाम और अपनी गोत्र को बोल देना है और फिर आपको इन काले तिल को उससे जलते हुए दीपक के अंदर डाल देने है देखिए काले तिल भगवान विश्णू के पसी हमारा अगर कोई भी कार्य रुका हुआ है तो वह भी परिपूर्ण होता है देखिए गोल बाती का जो दीपक है विशेश कर हम माता तुलसी के वहां पर भगवान विश्णू और माता लक्ष्मी के निमित प्रज्वलित कर रहे हैं क्योंकि गुरुवार का जो दिन है वह वि से आपको ले करके पहुँचना है अपने घर के मंदिर में आपके घर के मंदिर में माता लक्ष्मी की जो भी प्रतिमा ही मूर्ती है उनके सामने सबसे पहले तो आपको ये लंबी बाती का दीपक रखना है फिर आपको दीपक को प्रज्वलित कर देना है दीपक को प्रज् 12 बार घड़ी डीधी की दिशा में घुमाना है और आपको ओम महालक्षमी नमह मंत्र का जाप करते रहना है और इस एक छुटकी हल्दी को आपको उसे दीपक के अंदर डाल देना है देखिए एक छुटकी हल्दी वाला जो दीपक हैं आपके जीवन से दुर्भाग्य को लक्षमी की आपको कृपा प्राप्त करवाएगा धन प्राप्ति के आपके जीवन में नए नए मार्ग बनाएगा तो इस प्रकार से आपको यह उपाय अवश्य करने हैं दोस्तों यदि आपको उपाय से जुद्धा किसी भी प्रकार का सवाल पूछना है तो आप कमेंट मैं पूछ सकते हैं उपाय को करते समय आप किसी भी प्रकार की गलती नहीं करनी है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे हर हर महादेव ओम नमह शिवाय झालो चैनल को झालो किसी पुछार को वीडियो नहीं किसी भी छिया आपको किसी बावायが बिला आपको आपको किसी वीण